तो गाइस आज अपन लोग indian bike driving 3D की सिटी से जाने वाले हैं GTA 5 की सिटी में, क्योंकि GTA 5 का जो फ्रैंकलिन है ना उसने काफी बढ़िया वाला बंगला लिया है और साथ में यार उसने बोला है कि भाई दिवाली भी मेरे साथ ही बनाना। तो ठीक है फिर चलते हैं। ठीक है फ्रैंकलिन, तो मैं आज शाम तक आ जाऊंगा। चलो गाइस, तो जैसा कि तुम लोगों को पता चल ही गया है कि आज अपन लोग GTA 5 की सिटी में जाने वाले हैं, क्योंकि यार अपना जो फ्रैंकलिन है ना उसने अपने को इनवाइट करा है, क्योंकि यार अपने फ्रैंकलिन ने भाई 2 करोड़ रुपए का बंगला लिया है, उसी को दिखाने के लिए उसने अपने को इनवाइट करा है। और साथ में उसने ये भी बोला है कि भाई तुम मेरे पास में आ जाओ, अपन लोग मस्त तरीके से दिवाली भी सेलिब्रेट करेंगे। तो अभी ना गाइस मैं जाने वाला हूँ GTA 5 की सिटी में, लेकिन उससे पहले यार हमें यहाँ पर कुछ जरूरी काम करने पड़ेंगे। जैसे कि यार सबसे पहले हमें अपने शहर के पुलिस स्टेशन में जाना और वहां जाके हमें उन्हें बताना पड़ेगा कि मैं किसी काम की वजह से GTA 5 की सिटी में जा रहा हूँ। अगर अपन लोग बिना बताए GTA 5 की सिटी में जाते हैं ना भाई, तो वहाँ की सिटी के जो पुलिस वाले हैं ना भाई, वो अपनों को पकड़ लेते हैं और दिल से कुटाई करते हैं। इसीलिए यार अपन पहले इनसे पूछ लेते हैं। और ठीक है भाई, तो अभी फिलहाल अपन लोग आ चुके हैं शहर के पुलिस स्टेशन में। अभी मैं भाई अंदर जाऊंगा और सर से बातचीत करूंगा, उनको पूरा का पूरा जो मैटर है ना पूरा उनको बता दूंगा, फिर देखते भाई वो क्या बोलते हैं। हेलो सर, मेरा नाम फ्रैंकलिन है और आज मुझे अपने दोस्त से मिलने के लिए GTA 5 की सिटी में जाना पड़ेगा, तो क्या आप मुझे परमिशन दे दोगे?
अरे बिल्कुल फ्रैंकलिन, तुम आराम से जाओ यार, थोड़ा बहुत पेपर वर्क होता है लेकिन कोई बात नहीं, तुम हमारे पहचान के हो तो तुम आराम से जाओ यार, सब कुछ मैं देख लूंगा।
अरे thank you so much sir.
Welcome Franklin.
चलो यार ये तो काफ़ी बढ़िया हो गया भाई, पुलिस वालों ने तो अपने को बिना किसी मगजमारी के ही भाई अपने को परमिशन दे दी GTA 5 की सिटी में जाने के लिए। बाकी यार अभी मैं सोच रहा हूँ कि GTA 5 की सिटी में अपन लोग जाएंगे कैसे, क्योंकि कार से तो हम लोग जाने नहीं वाले, तो फिर कैसे जाएं यार, कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा। एक सेकेंड यार, मेरे दोस्त के पास में जेट प्लेन है, तो भाई क्यों ना यार अपन लोग अपनी कार उसको दे देते हैं 2-3 दिनों के लिए। उससे बोले कि भाई देख ये कार तू चला ले और थोड़े दिनों के लिए अपन लोग उसका जेट प्लेन ले लेते हैं, और उसी जेट प्लेन से अपन लोग GTA 5 की सिटी में फ्रैंकलिन से भी मिलने चले जाएंगे और उसी से वापस भी आ जाएंगे। और वैसे भी यार मेरी जो कार है ना वो उसकी प्राइस और अपने प्लेन की प्राइस बिल्कुल सेम ही है भाई, बहुत महंगी कार है ये। तो ठीक है फिर यही करते हैं। बाकी यार आराम से चला भाई, मैं कैसे चला रहा हूँ इसको। और यार इसी कोई सी गली में था शायद से ये, हाँ ये लेफ्ट वाली जो गली है ना उसी में मेरा फ्रेंड है, तो चलो उसके घर चलते हैं। बाकी यार वो घर पे मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि बाहर घूमता रहता है उसके जेट प्लेन से वो। एक सेकेंड, अरे भाई मिल गया भाई, कितना अच्छा लक है भाई आज अपना। चलो चलो इससे बात करके आते हैं। और राजू भाई क्या हाल है यार, छोटा सा काम है यार आज तुमसे।
अरे बिल्कुल फ्रैंकलिन भाई बोलो यार क्या काम है?
यार अपने को ना GTA 5 की सिटी में जाना है, तो मुझे तुम्हारा प्लेन चाहिए।
एक मिनट रुको, मैं अभी फोन लगा के पूछ लेता हूँ।
ऑल राइट गाइस, तो राजू भाई ना किसी से फोन पे बात कर रहे हैं उनके जेट प्लेन के बारे में, देखते हैं भाई क्या होता है। मुझे लग रहा है भाई हो ही जाएगा अपना काम।
हाँ तुम प्लेन को रेडी करो, हम 5 मिनट में आ रहे हैं। चलो फ्रैंकलिन भाई तुम्हारा काम हो गया है।
अरे भाई मजे आ गया यार, राजू भाई ने अपना काम करवा दिया, उनने जेट प्लेन की व्यवस्था करवा दी है। चलो भाई जल्दी से एयरपोर्ट चलते हैं। बेटो राजू भाई आगे सीट है।
हाँ यार फ्रैंकलिन भाई मैं सोच रहा था कि भाई इसकी सीट कहाँ पे आगे है ना, ठीक है चलो चलते हैं।
ऑल राइट गाइस, तो मेरी जो प्लानिंग थी ना पूरी की पूरी सक्सेसफुल हो चुकी है। हम लोग ना राजू और मैं हम दोनों जा रहे हैं एयरपोर्ट में, वहां से हम इसका जेट प्लेन लेंगे और जेट प्लेन उड़ा के सीधा पहुंच जाएंगे GTA 5 की सिटी में। भाई बहुत ही मजा आने वाला है। वैसे यार मैं राजू भाई से कुछ कहना चाहता हूँ, चलो उनसे बोल ही देता हूँ। राजू भाई जैसा कि मैं तुम्हारा जेट प्लेन लेके जा रहा हूँ तो तुम ना उसके बदले मेरी कार रख लो यार, इससे तुम बहुत घूमना और हो सके तो भाई ट्रैवलिंग का काम भी कर लेना।
अरे नहीं फ्रैंकलिन भाई, इसकी कोई जरूरत नहीं है।
अरे नहीं राजू भाई रखना पड़ेगा यार।
चलो ठीक है फ्रैंकलिन भाई, आप इतना कह रहे हो तो मैं आपकी बात को टालूंगा नहीं। वैसे सामने आपको जो प्लेन दिख रहा है ना वही अपना है, उसके पास में रुका लो आप।
ओ भाई ये प्लेन कितना बड़ा है भाई, जल्दी से यार उतर जाता हूँ और इस प्लेन में बैठ जाता हूँ, कहीं राजू भाई का मूड ना बदल जाए। ठीक है राजू भाई आप इसको रख लेना, मैं चाहता हूँ भाई इसमें उड़ के अपने GTA 5 की सिटी में।
ठीक है फ्रैंकलिन भाई, फिर मिलते हैं।
ऑल राइट गाइस, तो मेरी राजू भाई से हो चुकी है डील। अब इसके अंदर जल्दी से बैठ जाते हैं और इसको चला के देखते हैं भाई कहाँ से चढ़ते हैं भाई इसमें। देखो यार चढ़ने का सिस्टम भी नहीं है इसमें। भाई भाई इसको चलाते कैसे यार? और भाई ये देखो पीछे क्या खतरनाक तरीके से नाइट्रोजन फेंक रहा है भाई, ये क्या बोलते हैं इसको, नाइट्रोजन ही बोलते हैं शायद से। भाई ये देखो यार 2-3 सेकंड में तो इसने 150 प्लस स्पीड पकड़ ली, कितना पावरफुल प्लेन है भाई ये। बाकी यार ये जितना पावरफुल है ना उतना ही अनकंफर्टेबल भी भाई, ये बहुत ही खतरनाक तरीके से आगे बढ़ता है और इसको संभालना ना भाई बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। बाकी ठीक है यार, अभी तो हम लोगों को GTA 5 की सिटी में चलना है, तो जल्दी से निकलते हैं और पहुंचते हैं GTA 5 की सिटी में। तो फाइनली गाइस हम लोग GTA 5 के अंदर आ चुके हैं। वैसे यार मुझे एयरपोर्ट अपना फ्रैंकलिन की सिटी का तो मिला ही नहीं था, तो भाई मैं ड्राइवर की सिटी के एयरपोर्ट में आ चुका हूँ। अबे भाई रुक जा रुक जा रुक जा, अबे भाई भाई भाई, ओ भाई ओ भाई यार ये क्या हो गया भाई, भाई पूरा जेट प्लेन ब्लास्ट हो गया है। अब मैं राजू भाई को क्या बोलूंगा यार, भाई उन्होंने मुझे इतना महंगा जेट प्लेन कितने विश्वास से दिया था और मेरे से ये क्या हो गया यार, पता नहीं भाई अब क्या होने वाला है। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, अबे, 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 अबे तेरी भैंस की आंख भाई, इसको मैं दिखा नहीं क्या प्लेन वाले को। भाई आज को तो पूरा दिन ही बेकार जा रहा है यार, सुबह सुबह कितना बढ़िया दिन गया था, लेकिन जैसी मैं GTA 5 की सिटी में आया हूँ ना, मेरा पूरा का पूरा दिन ही खराब जा रहा है। बाकी यार मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि अभी जेट प्लेन का मैं क्या करूँगा, राजू भाई को मैं क्या जवाब दूंगा। खैर यार ये सब तो उनसे बाद में अपन लोग निपट लेंगे, क्योंकि अपन ने अपनी कार दे के रखी है। अभी ना यार फ्रैंकलिन ने मेरे लिए यहाँ पर एक कार भेजी है, तो उसके पास में चलते और चलते हैं सीधा फ्रैंकलिन के पास में। अरे यार 10 मिनट से ज़्यादा हो चुके हैं भाई, कार क्यों नहीं मिल रही है, गुस्सा आ रहा भाई मुझे। कहाँ है कार? एक सेकंड एक सेकंड, राइट साइड में मैंने कुछ देखा है। ऑल राइट गाइस, तो हम लोगों को ना भाई फ्रैंकलिन ने जो कार भेजी थी वो हम लोगों को यहाँ पे मिल चुकी है, तो जल्दी से हम लोग उसके अंदर बैठते हैं और सीधा पहुंच जाते हैं फ्रैंकलिन के घर पर। वैसे यार हम लोगों को घर का तो पता ही नहीं है कि भाई फ्रैंकलिन का घर कहाँ पर है, तो हम लोगों को ना यार उसकी एक लोकेशन उसने हमें मैप में भेजी है, तो सीधा हम लोगों को उसी लोकेशन पर चलना है, तो चलते हैं भाई। बाकी यार ये कार कितनी तगड़ी भाग रही भाई, जरा सी देर में यार ये एक, एक सौ बीस, एक सौ चालीस, अरे भाई ये तो बहुत ही ज्यादा तेज चलती है यार ये कार तो। यार इस कार को तो संभाल के लेके जाना पड़ेगा, वरना फ्रैंकलिन फ्रैंकलिन ओ ओ भाई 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 भाई, आठ बज गई भाई बज गई, मुझे तो लगा ये भी कबाड़ा कर देता मैं जरा सी देर में। खैर यार चलो जल्दी से पहुंचते हैं फ्रैंकलिन के पास में। ऑल राइट गाइस, तो जैसा कि हम लोगों को फ्रैंकलिन ने लोकेशन दी थी उस लोकेशन पे हम लोग आ चुके हैं और ये भाई उसके किसी दोस्त का शोरूम है।
तो चलो भाई यहाँ पे पार्क करते हैं और उसके पास में चलते हैं। वैसे पता नहीं यार इतने बड़े शोरूम में वो मुझे कहाँ पर मिलेगा, लेकिन फिर भी भाई ट्राई करके आते हैं। अंदर जाते तो यार, अंदर जाके देखते हैं भाई वो कहाँ पर हो सकता है। वैसे यार पूरा खाली क्यों दिख रहा है मुझे, यहाँ पे बंद हो चुका है क्या? अबे ये रहा अपना फ्रैंकलिन। और भाई फ्रैंकलिन क्या हाल है?
अरे मैं भी मस्त हूँ सस्ते फ्रैंकलिन, बताओ क्या हाल चाल है?
मैं भी बढ़िया हूँ यार। और बताओ तुमने घर कहाँ पे लिया है? मैं ना भाई बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार तुम्हारा घर देखने के लिए। तो चलो यार जल्दी से गाड़ी के अंदर बैठते हैं और गाड़ी के अंदर ही मुझे तुम बताना भाई क्या लोकेशन है, कहाँ पर जाना है कहाँ नहीं जाना है। वैसे यार ये शोरूम क्या है भाई, किसका शोरूम है इतना खाली खाली?
मेरे एक पागल फ्रेंड का यार, जब कस्टमर नहीं होते ना तब आता है वो।
चलो ठीक है, जल्दी से कार के अंदर बैठो यार, मुझे घर दिखाओ, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार तुम्हारा घर देखने के लिए।
यार फ्रैंकलिन भाई तुमने तो मेरी कार की बारह बजा दी भाई, पूरी ठोक दिया यार, आगे से भी फोड़ दी इसको, क्या कराया तुमने ऐसा?
क्या करूँ यार, आपकी गाड़ी इतनी तेज़ भागती है ना, मन ही नहीं करता इसको स्लो चलाने का।
अच्छा चलो ठीक है, कोई ना यार, मैं इसको सही करवा लूंगा। तुम ना अभी कपड़े की शॉप पे ले लो, अपन दोनों कपड़े खरीद लेते हैं दिवाली के।
ठीक है फ्रैंकलिन भाई। ओके तो फ्रैंकलिन भाई ने मुझे लोकेशन बताई है कपड़े की शॉप की, और ये लो भाई अपन लोग कपड़े की शोरूम पर भी आ चुके हैं। मतलब ये कोई शोरूम नहीं है, बाकी उनके पहचान का एक कपड़े वाला है जो कि यार काफ़ी बढ़िया कपड़े देता है। तो ठीक है भाई चलते हैं, आ जाओ भाई कपड़े ले लेते हैं नए वाले, मज़ा आने वाले गाइस। दिवाली अपन लोग बहुत ही खतरनाक वाली बनाने वाले। आ जाओ भाई जल्दी से कपड़े लेते हैं। ओके तो फाइनली गाइस हम दोनों ने यहाँ पे कपड़े भी ले लिए भाई, बहुत ही बढ़िया बढ़िया हम लोगों ने कपड़े लिए दिवाली के लिए, है ना। तो ठीक है यार, अभी ना गाइस हमारा प्लान ये है कि हम लोग अपने नए वाले घर पे जाने वाले, मतलब फ्रैंकलिन के नए वाले घर पे जाने वाले हैं। लेकिन पता नहीं यार ये इतना रूठा रूठा मुझे क्यों लग रहा है, पता नहीं भाई इसको क्या हो गया एकदम से। देखो गाड़ी के अंदर भी नहीं बैठ रहा है भाई ये। अरे फ्रैंकलिन भाई बैठ जाओ यार, लेट हो रहे हैं। ओके भाई तो फ्रैंकलिन भाई भी बैठ चुके हैं, चलो चलते हैं। अरे यार ये फिर से उतर गए यार, क्या हो गया भाई?
फ्रैंकलिन भाई गाड़ी तुम्हारा भाई चलाएगा आज।
अरे GTA 5 के फ्रैंकलिन भाई आप इतनी परेशानी मत लो यार, गाड़ी में चला लूंगा, आप तो बस बैठ जाओ यार, चलो जल्दी से घर पर चलते हैं। ओके यार तो काफ़ी मनाने के बाद में अपने फ्रैंकलिन भाई बैठ चुके हैं और उनने यार मैप में लोकेशन भी लगा दी। अपन लोग अब सीधा उनके घर पर जाने वाले, उनने जो नया वाला घर लिया है ना वहाँ पर जाने वाले हैं। तो यार मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ यार उनका बंगला देखने के लिए भाई, क्योंकि उन्होंने बताया कि भाई बहुत ही बड़ा घर है वो और बहुत ही आलीशान घर है। तो चलते जल्दी से। बाकी यार ये टनल में कितनी बढ़िया साउंड आ रही है वैसे यहाँ से। ओ भाई थोड़ी सी टच हो गई यार, थोड़ा सा और डैमेज हो गया अपनी गाड़ी में। और राइट तो यहाँ से गाइस हम लोगों को राइट लेना है तो राइट भी ले लेंगे। ओके ओके भाई कितना प्लेन रोड है। और यार ये शाम इतनी जल्दी कैसे हो गई यार, देखो ना भाई सन तो दिख ही नहीं रहा मुझे। अबे यार ये फिर से टुके, अबे पता नहीं भाई यहाँ के लोग कौन सा वाला गांजा फूक के गाड़ी चलाते हैं भाई, दिखता नहीं है कोई आदमी तेज स्पीड में आ रहा है तो रास्ते से हट जाओ। ओके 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 भाई, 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 और भाई
अरे फ्रैंकलिन भाई तुम मुझे जिंदा तो पहुंचा दोगे ना यार, इतना गाड़ी कौन ठोकता है, ये देखो फिर से ठोक दी।
अरे सॉरी फ्रैंकलिन भाई अपनी ठुकेगी।
तो फाइनली गाइस हम लोग अपने फ्रैंकलिन भाई के बंगलों में आ चुके हैं। चलो यार जल्दी से अंदर चलते हैं और इसको देख के आते हैं भाई, बहुत ही मजा आने वाला है।
अरे फ्रैंकलिन भाई सामने जो रास्ता है ना वही अपने घर के अंदर जाता है, देखो आप।
हाँ भाई ये कितना आलीशान घर है भाई। एक सेकेंड, ये मैं कहाँ पर, ओबे भाई बाहर का सीन देखो यार कितना भारी लग रहा है। और ये मैं सेकंड फ्लोर पे हूँ क्या? देखो नीचे स्विमिंग पूल भी है भाई। यार ये तो बहुत ही लग्जरी बंगला है यार। वैसे यार मैं यहाँ से अंदर नहीं जा सकता यार, कोई रास्ता क्यों नहीं मिल रहा है?
यार इसकी ना अभी चाबी मुझे उस बंगलो वालों ने दी नहीं है जिससे मैंने सेकंड हैंड जो लिया है ना, वो आज शाम को आएगा और अपने को ये दे के चला जाएगा इस घर की चाबी, तब अपन लोग अंदर जा सकते हैं। बाकी अभी तुम ना भाई पूरे घर का टूर देख लो कितना बढ़िया घर है अपन ने लिया है जो।
हाँ फ्रैंकलिन भाई बहुत ही मस्त है। तो अच्छा, तो ये सेकंड फ्लोर यहीं तक ही है ना? चलो अब मैं ग्राउंड फ्लोर देख के आऊँगा यार, मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है आपका घर। चलो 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 जल्दी से नीचे चलते हैं भाई, स्विमिंग पूल में कूद ही मारते हैं भाई, मजे आएंगे बहुत ही बढ़िया। अबे कहाँ अटक गया मैं? ओके अच्छा वहाँ पे कुछ था यार, उससे मैं अटक गया था। नीचे जाने के लिए शायद से हमें लेफ्ट की साइड में नीचे सिड़ाव है ना? हाँ भाई यहाँ पे सिड़ाव है, यहाँ से नीचे जाते हैं। वैसे फ्रैंकलिन भाई कहाँ पर रह गए यार, कहाँ टहलते टहलते आ रहा है भाई? ये बाबू से बात तो नहीं करने लग गई है। खैर चलो ये तो आ जाएंगे अपन ना भाई, नीचे की थोड़ी सी सैर करके आते हैं। भाई क्या लग्जरी घर है यार, कितना बढ़िया घर है। और मेरा एक घर है भाई जिसके अंदर बाथरूम तक ढंग का नहीं है, मतलब बाथरूम तो है ही नहीं भाई। और इनका घर देखो कितना लग्जरी यार। वैसे हम लोग यहाँ से भी अभी अंदर नहीं जा सकते क्योंकि इसकी हमें अभी चाबी नहीं मिली यार, फ्रैंकलिन भाई को इसकी चाबी नहीं मिली है। तो ठीक है यार, ये भी यहाँ तक ही है। और सामने चलो इसके अंदर कूद ही मारते हैं भाई, मज़ा आ गया भाई। स्विमिंग पूल भी कितना बढ़िया यार, क्या मस्त लग रहा है। वैसे फ्रैंकलिन भाई अपने साथ में नहीं नहाएंगे क्या? देखता हूँ यार, वो तो कूदे ही नहीं भाई। अबे कूद गए थे फिर से आ गए, पता नहीं भाई उनको ठंड लग गई होगी इस वजह से आ गए। बाकी यार घर कितना बढ़िया लग रहा है भाई। बाकी अभी तो गाइस मुझे कल का बहुत ज़्यादा इंतजार है क्योंकि भाई कल अपन लोग इसी घर के अंदर दिवाली को सेलिब्रेट करने वाले हैं और हम लोग ना भाई इस घर के लिए बहुत सारी चीज़ों को भी लेके आने वाले हैं। तो हम लोग आपसे मिल रहे हैं कल। वैसे गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all.
Uh, excuse me.